नमस्कार दोस्तों, इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से एक बार फिर से बहुत अच्छी खबर सामने आ रही है। देखो, हमने ईरान के अंदर में chabahar port को डेवलप किया था, वहां पर काफ़ी इन्वेस्टमेंट की थी और कहा जा रहा था कि जो chabahar port का इन्वेस्टमेंट है ये काफ़ी सक्सेसफुल इन्वेस्टमेंट रहा हमारा, क्योंकि हमारे जो प्रोजेक्ट है वो पूरी तरीके से काम कर रहा है। वहीं दूसरी तरफ खबर अब ये आ रही है कि हमने म्यांमार के अंदर में जो sittwe port था उसके भी राइट्स को सिक्योर कर लिया है और ये इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से, इंडिया की फॉरेन पॉलिसी के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी अच्छी खबर है। काफ़ी अच्छी खबर इसलिए है या इतनी इंपॉर्टेंट खबर इसलिए है sittwe port वाली खबर, क्योंकि ऐसा कहते हैं सारे जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट्स कि म्यांमार के अंदर में चाइना की गवर्नमेंट ने पूरा अपना कब्जा कर रखा है। चाइना ने इतना इन्वेस्टमेंट कर दिया है म्यांमार के अंदर में कि वहाँ पर चाइना जो है वो चाइना म्यांमार इकोनॉमिक कॉरिडोर भी बनाना चाहता है। अब चाइना जिस भी कंट्री में जाता है वहाँ पर एक इकोनॉमिक कॉरिडोर बना देता है, जैसे पाकिस्तान में गया वहाँ पर बना दिया, श्रीलंका के अंदर भी पोर्ट डेवलप कर रहा है, म्यांमार में गया वहाँ पर भी प्रपोज कर दिया कि हम एक इकोनॉमिक कॉरिडोर बनाएंगे। अब म्यांमार में कोई गवर्नमेंट तो है नहीं, म्यांमार के अंदर में अभी चल रहा है मिलिट्री रूल, तो वो मिलिट्री रूल के जितने कहते हैं कि मिलिट्री के जितने बड़े लीडर्स हैं सबको चाइना ने खरीद लिया है और ये सब प्रो चाइना लीडर हैं। तो इंडिया ने जितनी इन्वेस्टमेंट कर रखी है म्यांमार के अंदर में वो सब विथ टाइम डूब जाएगी और इंडिया कोई भी राइट वहाँ पर सिक्योर नहीं कर पाएगा। उसी के बीच जब ऐसी खबर आती है कि इंडिया ने सिक्योर कर लिए सारे राइट्स, तो ये इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी बड़ी खबर हो जाती है। अब जो ये sittwe port प्रोजेक्ट हम जो यहाँ के राइट्स हमने डेवलप अभी सिक्योर किए हैं, बेसिकली ये sittwe port जो है ये एक हिस्सा है हमारे कालादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट का। अभी जो कालादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट है, कालादान रिवर बहती है म्यांमार के अंदर से, उसी के ऊपर ये पूरा प्रोजेक्ट बेस्ड है, तो इसीलिए इसका नाम है कालादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट। अभी जो कालादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट है ये इंडिया और म्यांमार की सरकार के बीच में साइन हुआ था और ये जो प्रोजेक्ट है इसका जो पूरा फ्रेमवर्क है, इसके ऊपर जो अग्रीमेंट है, ये अग्रीमेंट बेसिकली हमने साल 2008 में ही साइन कर लिया था। अब आप सोच लीजिए कि साल 2008 में कोई प्रोजेक्ट शुरू हुआ हुआ है, इंडिया ने अपनी सारी इन्वेस्टमेंट वहाँ पर कर दी थी, लेकिन वहाँ की पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटीज़ की वजह से इतना टाइम लग गया और साल 2024 में आकर के हमें sittwe port का राइट सिक्योर कर पाए हम। अब अब यहाँ पर इस पूरे प्रोजेक्ट की अगर आप सिग्निफिकेंस समझोगे तो सिग्निफिकेंस सेम चीज़ है, क्योंकि आपको पता है अगर आप मैप के थ्रू इस पूरे सिग्निफिकेंस, इस पूरे प्रोजेक्ट का समझना चाहो तो हम बेसिकली क्या कर रहे हैं, हम बेसिकली कोलकाता है यहाँ पर, और अभी अगर हमारे लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या है कि जो हमारे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं, जैसे ये त्रिपुरा, मणिपुर, ये सारे स्टेट्स हो गए हमारे नॉर्थ ईस्टर्न वाले, ये लोग जो इंडिया का मेनलैंड है इससे बहुत वेल कनेक्टेड नहीं है। ये लोग कनेक्टेड किस चीज़ से हैं, अगर आप देखोगे तो सबसे बड़ा चैलेंज हमारे लिए यही होता है कि ये लोग जो हैं वो चिकन्स नेक से कनेक्टेड है, मतलब सिलीगुड़ी कॉरिडोर से कनेक्टेड है, जो कि एक बहुत पतला सा पॉइंट है और उस पॉइंट पर इंटरनल सिक्योरिटी का बहुत रिस्क रहता है, क्योंकि जो सेपरेटिस्ट मूवमेंट वहाँ पर चलते हैं तो वो धमकी देते हैं कि हम सिलीगुड़ी कॉरिडोर को ब्लॉक कर देंगे। जो वहाँ पर चाइना का बॉर्डर पास में है, चाइना से एक हमेशा थ्रेट बना रहता है, तो आप समझ लो इंटरनल सिक्योरिटी का काफ़ी ज़्यादा वहाँ पर थ्रेट है। दूसरी चीज़ एक और है कि हमारे लिए अगर आपको कोलकाता से मिजोरम कोई सामान भेजना मान लीजिए, तो कोलकाता से मिजोरम का जो सामान भेजना है वो आपको अभी कैसे आप भेजोगे? अगर मान लो ये वाला रूट नहीं रहा तो आप कैसे भेजोगे? तो आपको पूरा यहाँ से ऊपर से घुमा करके वहाँ पर भेजना पड़ेगा। तो आपके लिए जो पूरा डिस्टेंट है वो काफ़ी ज़्यादा हो जाता है, टाइम भी उसमें काफ़ी ज़्यादा लग जाता है। और इसीलिए कहते हैं कि थोड़ा सा नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स, क्योंकि बीच में बांग्लादेश यहाँ पर पड़ जाता है, तो बांग्लादेश की वजह से नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स की कनेक्टिविटी जो है मेनलैंड इंडिया के साथ वो थोड़ी कमज़ोर है और इसीलिए थोड़े आइसोलेटेड रहते हैं नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स। तो अब हमने अपने नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स को इंडियन मेनलैंड के साथ जोड़ने के लिए डिफरेंट प्रोजेक्ट्स शुरू कर दिए हैं। उसी कड़ी में साल 2008 के अंदर में हमारा विजन ये था साल 2008 में कि हम नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स को भाई मेनलैंड इंडिया से जोड़ा जाए। तो उसी के तहत हमने Kaladan multi modal project Bangladesh sorry Myanmar के साथ में साइन किया था। अब ये जो कालादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट है, इसमें हम क्या कर रहे हैं कि कोलकाता का जो पोर्ट है वहाँ से उसको हम कनेक्ट कर रहे हैं सीधा सीधा यहाँ पर नीचे आपको म्यांमार के अंदर में ये sittwe port दिख रहा है और ये sittwe port से फिर आगे चल करके हम रोड इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करेंगे और इस अलग अलग जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं म्यांमार के उनके थ्रू हम कनेक्ट करेंगे इन डिस्ट्रिक्ट्स को अपने मिजोरम के डिस्ट्रिक्ट के साथ जो कि इंडिया के नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है। तो इस तरीके से हमारी कनेक्टिविटी अच्छी हो जाएगी north Indian north eastern state के साथ। इवन ये काफ़ी फास्ट भी हो जाएगा, जो हमें इतना लंबा डिस्टेंस ट्रेवल करना था, पूरा घूम करके जाना पड़ता था, वो चीज़ अब नहीं करनी पड़ेगी। तो इससे क्या होगा, इस, इस प्रोजेक्ट का पूरा सिग्निफिकेंस बेसिकली मेजर यही है कि इंडिया के नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स को इंडियन मेनलैंड के साथ में जोड़ दिया जाए और कनेक्टिविटी को और फास्ट किया जाए ताकि ट्रांजिट हमारा जल्दी हो पाए। अब इस पूरे कालादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट में दो चीज़ें हैं, एक तो सी रूट है, ये सी रूट पूरा आप दिख रहा होगा, और बीच में ये वाटर रूट जो आपको दिख रहा है, ये कालादान रिवर यहाँ से बीच म्यांमार से बह रही है, इस कालादान रिवर से वाटर रूट जा रहा है और उसके साथ साथ में हमने रोड रूट भी डेवलप करने का इसमें पूरा सोचा था साल 2008 के बाद। तो ये तो होगा इसकी सिग्निफिकेंस और इसका फ़ायदा। लेकिन इस, इस पूरे प्रोजेक्ट के साथ में ना प्रॉब्लम बहुत सारी हमने फेस करी है साल 2008 से ही। सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, म्यांमार की पॉलिटिक्स। अब देखो म्यांमार के अंदर में बड़ी इनस्टेबल पॉलिटिक्स है, वहाँ पर कभी स्टेबिलिटी नहीं आ पाती है। क्यों नहीं आ पाती है? सेम प्रॉब्लम, देखो प्रॉब्लम काफ़ी पुरानी है और काफ़ी बड़ी है, उसको समझाने जाऊंगा काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाए, मैं आपको संक्षेप में सुना समझाने की कोशिश करता हूँ। देखो जो पाकिस्तान के अंदर में प्रॉब्लम है ना, रूट कॉज, कि वहाँ की मिलिट्री जो है वो वहाँ की पॉलिटिक्स से ज़्यादा स्ट्रांग है, ठीक वही प्रॉब्लम म्यांमार के अंदर में भी है। म्यांमार साल 1948 में आज़ाद हुआ था ब्रिटिश कॉलोनियल रूल से, और साल फॉर 1948 में वहाँ पर एक डेमोक्रेसी स्थापित की गई थी, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट, वहाँ पे पार्लियामेंट बाकायदे स्थापित किया गया था। जैसे इंडिया में सिस्टम था वैसे ही म्यांमार के अंदर में भी सिस्टम बनाया गया था। लेकिन म्यांमार के अंदर में भी जो वहाँ के मिलिट्री थी वो ज़्यादा स्ट्रांग थी वहाँ की पॉलिटिक्स से, और इसीलिए साल 1962 से ही लेकर के आप समझ लो ऑलमोस्ट साल 2011 तक म्यांमार के अंदर में मिलिट्री रूल रहा है। और म्यांमार की अगर आप फॉरेन पॉलिसी भी देखोगे ऑलमोस्ट साल 1998 तक, तो वो काफ़ी आइसोलेटेड फॉरेन पॉलिसी रही है म्यांमार की, किसी भी कंट्री से अच्छे रिलेशन नहीं, एंटी यूएस, एंटी इंडिया, इस तरीके की पॉलिसी म्यांमार की हमेशा से रही है। लेकिन साल 1998 के बाद उन्होंने अपने रिलेशंस को सही करना शुरू किया और ये रिलेशंस ज़्यादा बेटर तब हो पाए जब वहाँ पर म्यांमार के अंदर में साल 2008 के अंदर में कॉन्स्टिट्यूशन लागू हुआ। ये उनका दूसरा कॉन्स्टिट्यूशन था। एक कॉन्स्टिट्यूशन उन्होंने साल 1974 में बना लिया था, वो भी चल नहीं पाया, तो फिर इन्होंने दूसरा कॉन्स्टिट्यूशन लाया साल 2008 के अंदर में। और 2008 के बाद उन्होंने इलेक्शंस वगैरह कराना शुरू किए और प्रॉपर इलेक्शंस जो है म्यांमार के अंदर में वो साल 2015 में आ पाए, हो पाए। और साल 2015 में जब प्रॉपर वहाँ पे इलेक्शंस हो पाए तो वहाँ की जो सबसे बड़ी लीडर थी ऑंग सैन सू की, जिनके अच्छे रिलेशंस थे इंडिया के साथ भी, और वेस्ट जो है वो उनको काफ़ी ज़्यादा उन, उनको समझ लो आप नोबेल पीस प्राइज़ भी दिया गया था जब वो हाउस अरेस्ट में थी म्यांमार के अंदर में, क्योंकि वो वहाँ की लीडर थी। तो वहाँ की मिलिट्री ने, जब मिलिट्री रूल था साल 1962 से 2011 तक, तो वहाँ की मिलिट्री ने उनको हाउस अरेस्ट में डाल दिया था। तो हाउस अरेस्ट में जब वो थी तभी उनको साल 2013 में नोबेल पीस प्राइज़ मिल गया। अब आपको तो पता है नोबेल पीस प्राइज़ कैसे मिलता है, जब बिना वेस्ट के सपोर्ट के आपको नोबेल पीस प्राइज़ तो मिलेगा नहीं। तो वेस्ट उनको एज अ लीडर काफ़ी सपोर्ट करता था। और फिर 2015 में उनकी सरकार आई। 2015 में उनकी सरकार आई तो कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम्स की वजह से प्रेसिडेंट तो नहीं बन पाई, क्योंकि वो हाउस अरेस्ट में थी, कई सारे केसेस थे उनके ऊपर, तो कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ ऐसे टर्म्स थे कि वो प्रेसिडेंट नहीं बन सकती हैं। लेकिन वो एक तरीके से डी फैक्टो लीडर थी पूरे म्यांमार की। लेकिन जैसे ही वो पावर में आती हैं उसके बाद वो एंटी वेस्ट हो जाती हैं और चाइना से अच्छे रिलेशंस डेवलप कर लेती हैं। इवन साल 2015-16 में उन्होंने चाइना विजिट किया था, काफ़ी वार्म वेलकम हुआ था वहाँ पर उनका। और उसके बाद चाइनीज़ इन्वेस्टमेंट म्यांमार के अंदर में बढ़ना शुरू हो जाते हैं। अपने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के तहत अलग अलग प्रोजेक्ट्स की बात करने लगता है चाइना, कई प्रोजेक्ट्स उन्होंने अप्रूव भी कर देती हैं। तो वेस्ट यहाँ पर उनके अगेंस्ट में हो जाता है ऑंग सैन सू की। और उसके बाद आपको पता है साल 2017 में रोहिंग्या मुस्लिम्स का बहुत बड़ा इशू हुआ म्यांमार के अंदर में, और उन्होंने यूएन के अंदर जब पूरा मामला उठा म्यांमार के रोहिंग्या मुस्लिम्स के प्रोसिक्यूशन से रिलेटेड, जो वेस्ट ने उठाया था ये प्रपोजल, उसको उन्होंने सपोर्ट नहीं किया, बल्कि उसके अगेंस्ट में अपनी कंट्री के लिए उन्होंने बोला कि भाई ये रोहिंग्या मुस्लिम्स जो हैं ऐसे ऐसे प्रॉब्लम्स क्रिएट करते हैं, इस वजह से हमारी कंट्री ने ऐसे ऐसे स्टेप्स लिए हैं इनके खिलाफ। तो वहाँ पर जो पूरा वेस्टर्न वर्ल्ड है वो ऑंग सैन सू की के खिलाफ हो जाता है। और उसके बाद उनकी इंटरनल पॉलिटिक्स भी थोड़ी ख़राब होनी शुरू हो जाती है। और उसके बाद साल 2021 में म्यांमार के अंदर में मिलिट्री को हो जाता है फिर से, और वहाँ पे फिर से सरकार गिरा दी जाती है। और ऑंग सैन सू की जो कि एक लग रहा था कि एक स्टेबल गवर्नमेंट बना पाएंगी म्यांमार के अंदर में, म्यांमार के अच्छे रिलेशंस फिर से डेवलप होना शुरू हो गए थे इंडिया के साथ में, इंडिया का काम फिर से शुरू हो गया था, फिर से एक बार रुक जाता है क्योंकि वहाँ पर मिलिट्री को हुआ, ऑंग सैन सू की को उठा करके फिर से उन लोगों ने हाउस अरेस्ट में डाल दिया। अब जो वहाँ पर मिलिट्री रूल है, मिलिट्री जो है वो वहाँ पर कई सारी लिबरेशन आर्मीज हैं, जैसे अराकान लिबरेशन आर्मी है, वो अपने अराकान स्टेट को अलग करना चाहती है। एथनिक जो क्लैशेस हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा हैं, तो अब एथनिक क्लैशेस भी हैं, मिलिट्री क्लैशेस भी हैं और बहुत ज़्यादा पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी है म्यांमार के अंदर में।
इसी वजह से क्या हुआ कि हमारा जो ये कालादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट है, इसको इतना टाइम लग गया कंप्लीट होने में। अभी तक भी ये पूरा तरीके से कंप्लीट नहीं हुआ, वर्किंग में नहीं अभी भी। तो जो हमारा इतना टाइम वेस्ट हुआ उसकी वजह से साल 2021 के बाद हमने ऑप्शंस तलाशने शुरू कर दिए। हमने क्या ऑप्शन तलाशा कि देखो यार ये प्रोजेक्ट हमें लगा 2021 में मिलिट्री को हो चुका है और ये जो प्रोजेक्ट हमने इन्वेस्टमेंट कर दिया, अब हम ऐसा मान करके चल रहे थे कि ये डूब गया है क्योंकि ये प्रोजेक्ट पूरा नहीं हो पाएगा, ऐसा हमने मान लिया था। तो इसलिए हमने उसके लिए ऑप्शंस देखना शुरू कर दिया। हमने क्या ऑप्शंस देखा, हमने चिट्टगोंग पोर्ट का ऑप्शन देखा जो कि बांग्लादेश के अंदर स्थित है। अब चिट्टगोंग का जो पोर्ट है बांग्लादेश के अंदर में, यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा, हमने इसका जो ये प्रोजेक्ट शुरू किया था इसका भी सेम एजेंडा था कि हम बांग्लादेश के थ्रू अपने नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स को इंडियन मेनलैंड के साथ अच्छी कनेक्टिविटी से जोड़ पाएंगे। सेम हमारा यहाँ पर भी एजेंडा था। बट ये जो चिट्टगोंग का पोर्ट है, आपको पता है कि बांग्लादेश के अंदर में साल 2015 के बाद से चाइना का ज़बरदस्त इन्फ्लुएंस हो गया और चाइना उनका सबसे बड़ा बायलेटरल पार्टनर भी बन गया। साल 2015 में सबसे ज़्यादा ट्रेड होने लगा चाइना के साथ, जबकि इंडिया के साथ होता था पहले। तो 2015 के बाद चाइना ने ज़बरदस्त इन्वेस्टमेंट करनी शुरू करी और 2017 से लेकर के 19 तक तो आप ऐसा मान लो कि चाइना ने ह्यूज इन्वेस्टमेंट करी इस चिट्टगोंग पोर्ट को डेवलप करने में, काफ़ी इन्वेस्टमेंट करी। और ऐसा माना जा रहा था सारे जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट्स द्वारा कि साल 2019 में चाइना पूरा एक्सक्लूसिव राइट इस चिट्टगोंग पोर्ट का ले लेगा, एक तरीके से इस पूरे चिट्टगोंग पोर्ट को खरीद लेगा बांग्लादेश की सरकार से। लेकिन इवेंचुअली फिर से एक बार इंडियन डिप्लोमेसी यहाँ पर काम आती है। इंडिया अपनी जो स्ट्रॉन्ग डिप्लोमेसी है उसके तहत साल 2021 में म्यांमार में मिलिट्री गवर्नमेंट गई आई और उसकी वजह से हमारा जो प्रोजेक्ट है वो रुका। तुरंत ही हमारे जो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं वो साल 2022 के अंदर में बांग्लादेश विजिट करते हैं इसी चिट्टगोंग पोर्ट के प्रोजेक्ट को के एजेंडा को लेकर के शेख हसीना जो वहाँ की प्राइम मिनिस्टर हैं उनसे बात करने। और शेख हसीना जी ने इवन खुद इस चिट्टगोंग प्रोजेक्ट को इंडिया को सौंपने के लिए, पूरा चिट्टगोंग पोर्ट जो है वो इंडिया को यहाँ पर राइट्स देने के लिए बात करी थी, खुद उन्होंने बात करी। इवन उन्होंने उसी टॉक्स में चाइना को काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसाइज भी किया था। आपने भी सुना होगा कि शेख हसीना सामने आकर के बोलती है कि चाइनीज़ जो इन्वेस्टमेंट है ये फंसाने की कोशिश करते हैं, ये चाइनीज़ जो प्रोडक्ट्स देते हैं वो भी काफ़ी थर्ड क्वालिटी प्रोडक्ट्स होते हैं, इवन जो चाइनीज़ लेबर हैं वो भी बहुत गलत तरीके से काम करते हैं। इन सारी चीज़ों को उन्होंने ऑन कैमरा एकदम प्रेस कॉन्फ्रेंस में चाइना के खिलाफ शेख हसीना जी ने बोला था। और इसी के बाद कहा जा रहा था कि जो अब बांग्लादेश का जो स्टांस था, जो कि प्रो चाइना स्टांस दिख रहा था 2015 के बाद, वो अब 2022 में प्रो इंडिया स्टांस दिखना शुरू हो चुका है। वो काफ़ी तरीके से फिर से वो जो हमारे रिलेशंस थे उसको एक बार फिर से सिक्योर कर लिया गया है। तो जब हमने चिट्टगोंग पोर्ट पर भी काम करना शुरू कर दिया साल 2022 के बाद से, तो ऐसा कहा जा रहा है यही मेजर चैलेंज है कि एक ही काम को करने के लिए, मतलब नॉर्थ ईस्ट की कनेक्टिविटी को बेटर करने के लिए और उसको इंडियन मेनलैंड से करने के लिए हमने म्यांमार में भी इन्वेस्टमेंट कर दी और सेम चीज़ के लिए, सेम एजेंडा के लिए इन्वेस्टमेंट हमने चिट्टागोंग पोर्ट पर भी कर दी। तो ये एक दूसरे को आपस में गोल्स जो हैं वो क्लैश कर रहे हैं कि सेम काम के लिए हम दो जगह पैसे लगा रहे हैं। तो ये एक मेजर चैलेंज है। बाकी इन सारी चीज़ों से इंडिया के लिए, इंडिया की डिप्लोमेसी की ताकत आपको दिखती है कि किस तरीके से हमने म्यांमार का जो पूरा एक तरीके से प्रोडक्ट प्रोजेक्ट जो है पूरे तरीके से खो दिया था, उसको दोबारा से सिक्योर कर लिया है। इवन बांग्लादेश से भी जो रिलेशंस हमारे ख़त्म हो गए थे उसको भी सिक्योर कर लिया है। और आप इंडियन डिप्लोमेसी की खासियत देखो कि मालदीव से जहां पर इंडिया आउट कैंपेन चल रहा था, आप देखो कि अब मालदीव भी प्रो इंडिया स्टांस दिखाना शुरू कर चुका है। तो I hope आपको ये पूरा मामला समझ में आ गया होगा। आज के लिए इतना ही। Thank you and have a nice day.